सभी को नमस्कार। आज का हमारा चैप्टर है निर्धनता। आज हम निर्धनता के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को समझेंगे। यहाँ पर सबसे पहले बात यह चलती है कि निर्धनता है क्या या इसका तात्पर्य क्या है। निर्धनता हम गरीबी को भी कहते हैं। और गरीबी क्या है? जिसमें जीवन जीने के लिए न्यूनतम उपयोग, जिसमें रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा और स्वास्थ्य यानी हेल्थ, ये सभी हमारी मानवीय आवश्यकताएँ होती हैं। यानी हमें जीवन जीने के लिए इन्हें प्राप्त करना ज़रूरी होता है। और यदि कोई मनुष्य इन्हें प्राप्त करने में असमर्थ हो या उसके पास इन वस्तुओं का अभाव हो तो उसे क्या कहा जाता है? उसे निर्धनता कहा जाता है। आपको मेरी बात अच्छे से समझ में आ गई होगी, ऐसा मैं समझती हूँ। यानी जिस व्यक्ति के पास रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा और स्वास्थ्य या हेल्थ ना हो, उस व्यक्ति को हम निर्धन कहते हैं। और जो इन्हें प्राप्त करने में असमर्थ है उस स्थिति को निर्धनता कहा जाता है। अब क्वेश्चन ये आता है कि प्रधानमंत्री रोजगार योजना का प्रारंभ कब किया गया और इसके उद्देश्य क्या थे? तो प्रधानमंत्री रोजगार योजना का प्रारंभ फरवरी 2006 को किया गया था और यह योजना 200 जिलों में लागू की गई थी। हम गरीबी की बात कर रहे हैं तो इसका निश्चित रूप से उद्देश्य क्या था? गरीबी को दूर करना। सबसे पहला इसका उद्देश्य था कि भारत में कोई भी व्यक्ति निर्धन ना हो। दूसरा इसका उद्देश्य था कि इस योजना में पढ़े लिखे शिक्षित बेरोजगार लोगों को पैसे देकर, धन देकर रोजगार के अवसर दिए जाएं, जिससे बेरोजगारी कम हो। और यदि बेरोजगारी कम होगी तो निश्चित रूप से गरीबी भी कम होगी, निर्धनता भी कम होगी। अब हमारे मन में यह सवाल आता है कि हम हमने जो गरीबी की बात की कि लोगों के पास रोटी नहीं है, कपड़ा नहीं है, मकान नहीं है, शिक्षा और स्वास्थ्य नहीं है, तो उसके कारण क्या हैं? ऐसा क्या है जो हमारे देश में इन समस्याओं को उत्पन्न होने के लिए कारण बनता है? सबसे पहला यदि हम इसका कारण देखें तो वह है हमारे देश की निरंतर बढ़ती हुई जनसंख्या। जनसंख्या में बेतहाशा वृद्धि हो रही है और यही गरीबी का मुख्य कारण है। दूसरा इसका कारण है निरक्षरता। निरक्षरता के कारण शहरों में या गांव में कारीगर, मजदूर और किसानों का हर कोई शोषण करता है और उन्हें उचित मजदूरी नहीं मिलती है।
निरक्षरता यानी अशिक्षा, जो अशिक्षित लोग हैं और निरक्षरता के कारण ही गरीब वर्ग का शोषण होता है और वह अधिक गरीब हो जाता है। एक और कारण है बेरोजगारी। भारत में गरीबी का प्रमुख कारण बेरोजगारी भी है, क्योंकि लोगों को पर्याप्त रोजगार उपलब्ध नहीं है। अन्य कारणों में सामाजिक कारण आते हैं, जिसमें शादी ब्याह त्योहार आदि पर लोग कर्ज लेकर के भी फालतू या फजूल में खर्च किया करते हैं और यही कारण है कि वह और भी गरीब हो जाते हैं। कर्ज के कारण लोन ले लेते हैं, कर्ज ले लेते हैं, उधार ले लेते हैं और उसे चुकाने के लिए और भी गरीब से गरीब होते चले जाते हैं। ये सब कारण जो हैं भारत में गरीबी के लिए उत्तरदायी कारण हैं। हमारे यहाँ सबसे निर्धन राज्य जो है भारत में वह है उड़ीसा। स्कूल के बच्चों के लिए दोपहर का भोजन की योजना जो है एक चलाई गई है। इसका उद्देश्य है विद्यार्थियों की उपस्थिति को सुनिश्चित बनाया जा सके कि जिससे कि स्कूल में बच्चे आएँ और फ्यूचर में उन्हें रोज़गार मिलने में कोई परेशानी ना हो। ये भी गरीबी हटाने के लिए एक उपाय किया गया है और ये जो योजना है इसलिए भी चलाई गई है ताकि हमारे देश के बच्चों के पोषण में सुधार लाया जा सके, यानी उन्हें अच्छा खाना उपलब्ध कराया जा सके, क्योंकि गरीबी जो है वो खाने से भी जुड़ी हुई है, रोटी से भी जुड़ी हुई है। अब हमारे दिमाग में एक प्रश्न आता है कि भारत में निर्धनता जो है, अभी हमने थोड़ी चर्चा की, हम और भी इसके कारणों की चर्चा कर रहे हैं। तो हमारी जनसंख्या की वृद्धि की हमने बात कर ली थी, शोषण की भी हमने बात की थी, भूमि संसाधनों में कमी, हमारे यहाँ भूमि के संसाधन कम हैं और यही कारण है कि बेरोजगारी है और बेरोजगारी निर्धनता के मूल में बैठी होती है, कारण होती है, मुख्य कारण होती है बेरोजगारी जो हमें निर्धन बनाती है। अब बात करते हैं कि सरकार इसके लिए क्या कर रही है। सरकार ने राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना अधिनियम चलाया, यानी कि सभी व्यक्तियों को रोजगार मिले। एक और प्रोग्राम चलाया गया जिसका नाम है राष्ट्रीय काम के बदले भोजन योजना। उसके बाद एक प्रोग्राम आया प्रधानमंत्री रोजगार योजना, स्वर्ण जयंती ग्रामीण स्वरोजगार योजना, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना और अंत्योदय अन्न योजना। इस प्रकार की सारी योजनाएं चलाई गई ताकि गरीबी को दूर किया जा सके। गरीबी को दूर करने को हम शुद्ध Hindi में यदि बात करें तो इसे निर्धनता उन्मूलन भी कहा जाता है।
ये सारी योजनाएं सरकार के द्वारा गरीबी के उन्मूलन के लिए चलाई गई, जो गरीब, बेरोजगार, पिछड़े लोगों को रोजगार और स्वरोजगार उपलब्ध कराते हैं। और इसका, इन सभी योजनाओं का मुख्य उद्देश्य क्या था? गरीब लोगों को निर्धनता रेखा से ऊपर की ओर उठाना, यानी उससे ऊपर लेकर के आना इनकी आय को। अब फिर से हमारे यहाँ हमारे सामने एक प्रश्न आ जाता है, कई बार एग्जाम में भी प्रश्न आ जाता है कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना अधिनियम 2005 की क्या विशेषताएं हैं। ये एक अधिनियम है, यानी कि ऐसा सरकारी अधिनियम बनाया गया, उसकी मुख्य विशेषताएं ये थी कि 200 जिलों में हर परिवार को साल में 100 दिन का रोजगार दिया जाएगा, सरकार इसकी गारंटी देती है। यानी कम से कम एक व्यक्ति को एक साल में 100 दिन काम जरूर मिलेगा। दूसरी इसकी विशेषता क्या थी कि यह योजना एक तिहाई रोजगारी महिलाओं के लिए आरक्षित है, यानी महिलाओं को इसमें आरक्षण प्रदान किया गया। और इसकी विशेषता क्या है, केंद्र सरकार राष्ट्रीय रोजगार गारंटी कोष भी स्थापित करेगी। एक और इसकी जो विशेषता है वह है कि अगर 15 दिन के अंदर रोजगार मुहैया नहीं कराया गया तो उन लोगों को बेरोजगार भत्ता भी मिलेगा। जो लोग बेरोजगार हैं उन्हें 15 दिन से ज़्यादा यदि काम ना प्राप्त हो तो उन्हें बेरोजगारी भत्ता भी दिया जाता है। ये सब इसकी विशेषताएं थी। आज हमने बेरोजगारी की बात की, निर्धनता की बात की और आज हमने इसके इसे बिल्कुल Short में पढ़ा है। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.